Myself rk vikram verma, स्वागत है आपको the traders show पे। आज हम लोग इस video में देखने वाले हैं midcap का expiry का सेटअप और साथ ही साथ bankex का देखने वाले हैं। तो अभी आज अगर bankex बीएसई में है, उसी तरीके से सेंसेक्स भी बीएसई में है। तो सेंसेक्स की बात करी जाए तो इतना ज़बरदस्त रैली आया। आज हम लोग इसमें मॉर्निंग से ही बहुत ही शानदार मूव को कैप्चर किए हैं। देखो सबसे पहले भी यहाँ बता दूँ कि हम लोग मॉर्निंग में इसको फिफ्टी थ्री रुपीज़ से उठाए थे, हाई लगा फोर सेवेंटी एट का। एंड फाइनली जो हम लोग थ्री पी एम में जो हीरो जीरो किए थे, वो थ्री पी एम का हीरो जीरो जो था, ये देखिए यहाँ से हम लोग उठाए थे और ये सीधा सीधा आपका थर्टी टू से टू एटी का हाई लगा। इस तरीके से ओवरऑल हम लोग सैंतालीस हज़ार सॉरी चौहत्तर, इकहत्तर हज़ार चार सौ का भी उठाए थे सत्रह रुपया से, सत्रह रुपया से सीधा सीधा एक सौ सत्तर रुपया। तो ओवरऑल अलग अलग टाइम में अलग अलग ट्रेड को हम लोग पंच किए और बहुत ही शानदार आज का देखा जाए तो लगभग लगभग हम लोग को जो मिला है ना वो सिक्सटीन एक्स, सिक्सटीन एक्स के आसपास हम लोग प्रॉफिट बुक किए हैं। मतलब पैसा आज हो गया सोलह गुना, राइट। तो ये एक्सपायरी बहुत ही शानदार एक्सपायरी था, बहुत ही ज़बरदस्त मूव एक मिला आज। वन वे मतलब मार्केट निकलता गया थ्री पी एम के बाद, है ना। और Nifty एंड बैंक Nifty भी उस टाइम ब्रेकआउट किया, Nifty एंड बैंक Nifty में भी एक नया हाई लगा है। तो ये सारी चीज़ें वर्ल्ड मार्केट पॉजिटिव न्यूज़ के कारण ये सारी चीज़ें देखने को मिला मार्केट में और एक बढ़िया शॉर्ट कवरिंग था ये। आ, बाकी हम लोग हैं इंट्राडे ट्रेडर, तो हम लोग सारी डॉट टू डॉट किस तरीके से ट्रेड करने वाले हैं उसके बेसिस पे भी हम सारा चीज़ देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं देख लेता हूँ nifty midcap का, उसके बाद हम लोग bankex का। bankex में लास्ट में जो चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आज हम लोग सेंसेक्स में हीरो जीरो कैसे कैप्चर किए, वो सेम स्ट्रेटजी में डिस्कस, वो प्लान बताने वाला हूँ bankex के एनालिसिस में। तो अंतिम में आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बिना लेट किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अभी हम लोग यहाँ देख लेते हैं कि ये है midcap का चार्ट और midcap में यहाँ पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम में अगर हम देख रहे हैं तो पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम में अभी जो क्लोजिंग मिला है दस हज़ार तीन सौ छः के पास क्लोजिंग मिला है, राइट। दस हज़ार तीन सौ छः। मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है, है ना, अभी तो फ्लैट ओपन होने का सिनेरियो वैसा कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन बाई चांस अगर फ्लैट ओपन हो जाए तो हम लोग खुलते साथ यहाँ तीन सौ सत्रह, तीन सौ बीस के बाद एक कॉल का ट्रेड लेंगे जो सीधा सीधा तीन सौ पचास बावन का पहला टारगेट मिलेगा। दूसरा टारगेट दस हज़ार चार सौ, दस हज़ार चार सौ बत्तीस एंड दस हज़ार पाँच सौ का टारगेट हम लोग अपर साइड का देखने को मिलेगा अगर फ्लैट ओपन हो जाए तो। हाँ, पाँच सौ से पहले हमारा एक छोटा सा लेवल चार सौ इकहत्तर एंड पाँच सौ छः सात इस तरीके का अपर साइड का लेवल है जो कि डॉट डॉट हम डॉट टू डॉट हम लोग इस ट्रेड को पंच करने वाले हैं, है ना। पिछला हमारा जो एनालिसिस था बहुत ही परफेक्ट वर्क किया था, आप लोग चेक करिएगा जाके। अब फ्लैट ओपन होकर के अगर नीचे आना शुरू करें तो नीचे के लिए मैं थोड़ा सा यहाँ आप सारे लोगों को बता दूँ कि ये देखो मार्केट ये ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन के बिलो अगर निकलता है, बिलो कहने का मतलब दस हज़ार दो सौ अस्सी तिरासी के बिलो, तो सीधा सीधा दस हज़ार दो सौ साठ, दस हज़ार दो सौ चालीस, दस हज़ार दो सौ दस और दस हज़ार एक सौ छियासठ जो कि हमारा फाइनल जहाँ होगा एग्जिट का प्लान। ओके, यहाँ से हम लोग एग्जिट करना होगा। हाँ, मार्केट इसके बिलो भी निकले तो सीधा सीधा हम लोग दस हज़ार एक सौ बीस एंड दस हज़ार छिहत्तर, फिर दस हज़ार छप्पन, ये हमारा टारगेट नीचे का भी है। तो ये सारे सिनेरियो हो गए फ्लैट ओपन का। अगर मार्केट हो जाए गैप अप, इन सिनेरियो में क्या करेंगे, गैप अप ओपनिंग में हम लोग क्या करेंगे? अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है तो गैप गैप अप के सीन में हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि मार्केट कहाँ पे ओपन हुआ है। अगर market gap up gap up open हो करके 10,350 के ऊपर ओपन हो जाए, राइट, इधर हो जाए, तो अगर यहीं प्राइस होल्ड करे और सीधा निकलना शुरू करे तो हम लोग इसी के लो को एसएल के साथ हम लोग अपर साइड को ट्रेल करेंगे जो कि 10,500 तक जाएगा। मार्केट दूसरा क्या कर सकता है, गैप अप ओपनिंग होने के बाद तेज़ी से एक बार नीचे आएगा यहाँ और 10,320 के पास अगर सपोर्ट लेता हुआ दिखे तब भी हम लोग फिर कॉल साइड का प्लान करेंगे 10,400 एंड 500 तक का, राइट। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग हो करके नीचे आना शुरू करे और इस लेवल को ब्रेक करे तो फिर हम लोग सीधा डे लो का प्लान या तो इस ट्रेंड लाइन का। ओके, मार्केट अगर गैप डाउन हो जाए, गैप डाउन के सिनेरियो में जैसे कि गैप डाउन कहने का मतलब यहाँ पे इस इस लाइन के बिलो जहाँ भी हो जाए, मान के चलिए 10,210 पे हो जाए, राइट, 10,240 पे हो जाए, ये दोनों सीन में से कहीं भी हो जाए, मार्केट अगर यहाँ प्राइस होल्ड करके ऊपर जाता है तो सीधा सीधा डे का हाई, और कहीं इसका ब्रेकडाउन मिले तो सीधा सीधा डे लो देखने को मिलेगा। ये हमारा मिड कैप का प्लान है। ओके, एंड अब हम लोग चलते हैं bankex की ओर। bankex सेंसेक्स का एक इंडेक्स है जो कि हाल ही इसे स्टार्ट किया गया है ट्रेड ऑप्शंस में लेकर के, और अब थोड़ा वॉल्यूम भी आना शुरू हो गया एक्सपायरी में, और पिछले एक्सपायरी में भी बहुत शानदार इसमें मूव हम लोग को मिला था bankex में। तो अभी देखो bankex का है क्या, bankex में अभी हम लोग एक ट्रेंड लाइन अगर ऐसे ड्रॉ करते हैं डाउन साइड से तो देखो ये ट्रेंड लाइन बिल्कुल इस तरीके से यहाँ हमको बनता हुआ दिख रहा है, राइट, इस तरीके से बनता हुआ दिख रहा है। तो इस ट्रेंड लाइन बेसिस पे भी अगर हम लोग देख रहे हैं तो एक सपोर्ट है, है ना। तो इस सपोर्ट बेसिस से अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो जाए तो फ्लैट ओपन हो करके अगर मार्केट कॉल साइड की ओर निकलना शुरू करे तो सबसे पहले ध्यान देंगे हम लोग कहाँ पे। ध्यान देने वाली बात है कि इस जगह पे हम लोग को थोड़ा सा सतर्क रहना पड़ेगा। सतर्क कहने का मतलब कि ये देखो, ये जो जोन अभी बनाया है, राइट, इस जोन से ऊपर अगर निकले, जितने सेफ प्लेयर हैं, है ना, सेफ प्लेयर चौवन हज़ार चार सौ ग्यारह के बाद प्लान करना। पहला टारगेट चौवन हज़ार पाँच सौ उनसठ, दूसरा टारगेट चौवन हज़ार सात सौ दो, तीसरा टारगेट चौवन हज़ार नौ सौ दस एंड फाइनल टारगेट पचपन हज़ार। यहाँ पचपन हज़ार के आसपास हम लोग को एग्जिट का प्लान करना होगा। ये अपर साइड का लेवल हो गया, राइट। अब बात करी जाए अगर डाउन साइड का, तो डाउन साइड में क्या है कि जहाँ पे अभी मार्केट रुका है, तो ये वाला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है चौवन हज़ार दो सौ। चौवन हज़ार दो सौ के बिलो मार्केट निकलते ही पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, तीसरा टारगेट, चौथा टारगेट, पांचवा, छठा, तिरपन हज़ार पाँच सौ तक फाइनल हमारा जहाँ है कि एग्जिट का प्लान करना होगा। तो ये हम लोग का डाउन साइड का प्लान है bankex का। अब कहीं मार्केट हो जाए गैप अप, गैप अप कहने का मतलब कि चौवन हज़ार पाँच सौ के ऊपर अगर ओपन हो जाए, ठीक, ये वाला लेवल चौवन हज़ार पाँच सौ के ऊपर अगर ओपन होता है तो अगर प्राइस एक बार तेज़ी से यहाँ तक आए और फिर निकले तो एक अच्छी बात है, और कहीं यहीं प्राइस टाइम पास करके अगर चौवन हज़ार पाँच सौ सत्तर के ऊपर प्राइस होल्ड करना शुरू करे तो फिर से एक रैली देखने को मिल सकता है। ध्यान रखना इन सारी चीज़ों को। मार्केट अगर कहीं गैप डाउन हो जाए, गैप डाउन के सिनेरियो में क्या करेंगे? गैप डाउन अगर जैसे कि मार्केट अभी गैप डाउन इस लेवल पे आ जाए चौवन हज़ार के पास, तो चौवन हज़ार एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है, यहाँ से मेक एंड ब्रेक जोन हो सकता है इस अपर एंड डाउन साइड के लिए, तो तैयार रहना। तो ये था हमारा bankex का। अब रही बात की मैंने अभी डिस्कस किया कि सर वो स्ट्रेटजी क्या है जिससे आप हीरो जीरो वाला ट्रैक कर रहे थे, है ना, तो वो कैसे डिस्कस अभी bankex में किए थे हम लोग, सॉरी सेंसेक्स में। तो सेंसेक्स में सारा क्लियर हमने सारी चीज़ें मैं बता दूं, ये स्ट्रेटजी जो है ना बहुत ही सिंपल है। मैं डेली, है ना, डेली नौ बजे जूम पे लाइव आ जाता हूँ, राइट, जूम पे क्लास देता हूँ मैं कि कैसे सारी चीज़ें सेटअप लेना है। वन थर्टी पी एम में फिर मैं लाइव आता हूँ यूट्यूब पे, जहाँ मैं सारी चीज़ें डिस्कस करता हूँ, support, resistance, price action, risk management, money management, time management, ये सारी चीज़ें वहाँ डिस्कशन होती है, है ना। हाँ, मेरे अगर Telegram Channel में जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है। मैं बता दूं कि हमारे नाम से बहुत सारे फेक Telegram Channel भी अभी बन रहे हैं, तो आप अभी जो हमारा टेलीग्राम में चैनल में जो लोगों की संख्या है वो लगभग लगभग चार सौ सत्तर के आसपास है, तो ध्यान रखना ऐसे ही कुछ दिखे तभी आप जुड़ना, अदरवाइज नहीं जुड़ना। आ, आ, बाकी डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे जुड़ोगे तो सीधा आप मेरे ही चैनल पे ज्वाइन करोगे। बाकी मिलते हैं एक फ्रेश नए analysis video and live stream में, तब तक के लिए thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड। Thank you.